Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं मोलिकुलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस के nta abhyas के MCQs। ये सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि NTA ही आपका neet का एग्जाम कंडक्ट करवाता है और NTA की ऑफिशियल ऐप से उठाए गए ये क्वेश्चन है। तो इस चैप्टर के अंदर हम टोटल 30 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अगर आप हमें बताना वीडियो के लास्ट में आपके 30 में से कितने क्वेश्चन करेक्ट होते हैं। अगर आपने इससे पहले वाले चैप्टर्स नहीं देखे हैं कोई भी class 11th या 12th का, तो आपको आई बटन में प्लेलिस्ट का link मिल जाएगा जहां पर इससे पहले वाले सभी चैप्टर भी आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा, the process of translation is associated with. Translation process किसके साथ एसोसिएशन है? राइबोसोम सिंथेसिस के साथ में, प्रोटीन सिंथेसिस, डीएनए सिंथेसिस या फिर आरएनए सिंथेसिस। तो हम जो वो सेंट्रल डोगमा पढ़ते हैं जो फ्रांसिस क्रिक ने दिया था, जिसके बारे में neet 2013 में क्वेश्चन भी आ चुका है, होता क्या है, डीएनए से आरएनए बनाते हैं उसको बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। फिर जो हमारा आरएनए होता है एमआरएनए, उससे हम बनाते हैं प्रोटीन, दैट इज ट्रांसलेशन। तो ट्रांसलेशन के अंदर क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस होता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा question number 2, operon concept, the regulator gene function is. तो ओपेरॉन कंसेप्ट के अंदर जो रेगुलेटर जीन होता है वो कैसे फंक्शन करता है, रिप्रेशर की तरह, रेगुलेटर की तरह, इनहिबिटर की तरह या फिर ऑल ऑफ दिस। तो ध्यान से समझे, जो रेगुलेटर जीन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, आई जीन बोलते हैं लेक ओपेरॉन के अंदर। अब ये जो आई का मतलब होता है, आई की फुल फॉर्म होती है इनहिबिटर, नॉट इंड्यूसर। बट हमसे यहाँ पर ये नहीं पूछा कि आई का मतलब क्या होता है, हमसे पूछा इसका फंक्शन क्या है। तो ये फंक्शन कैसे करता है, जो रेगुलेटर जीन जो होता है वो आपका क्या करता है, एक प्रोटीन प्रोड्यूस करता है जो बाइंड कर जाती है किसके साथ में, ऑपरेटर के साथ में। और यहाँ पर ये क्या करता है, एक रिप्रेशर की तरह फंक्शन करता है। तो ये जो फंक्शन पूछा है हमसे, नोट है आई जीन की फुल फॉर्म पूछी है। आई जीन यूज होता है इनहिबिटर की तरह, मतलब चीज़ों को रोकने में, बट रेगुलेटर जीन का मेन काम होता है रिप्रेस करना, रिप्रेशर की तरह काम करता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में पूछा गया Jacob and Monod studies lactose metabolism in E coli and proposed operon concept. The operon concept is applicable for. Jacob and Monod ने जो है वो लैक्टोज मेटाबॉलिज्म ई कोलाई पे स्टडी की और ओपेरॉन कंसेप्ट दिया। अब ओपेरॉन कंसेप्ट किस पे एप्लीकेबल होता है, ऑल प्रोकैरियोटिक पे, all prokaryotic and some eukaryotic पे, या फिर ऑल प्रोकैरियोटिक ऑल यूकैरियोटिक पे, या फिर all prokaryotic and some protozoans के ऊपर। अब जब आप इसको सर्च करते हो, इतना क्वेश्चन आप गूगल में सर्च करते हो तो आपको आंसर आता है ए, बट आपको बता दूं ये आंसर नहीं है, ना ही ये NTA ने आंसर माना है। देखिए जो आंसर NTA मान रहा है तो इसका मतलब है कुछ ना कुछ इस पे बेस होगा। तो ऑल प्रोकैरियोटिक इसका आंसर नहीं है, बहुत बच्चों ने यहाँ पर यही लगाया होगा। यहाँ पर इसका आंसर है all prokaryotic and some eukaryotics. अब इसका आंसर क्यों है सम यूकैरियोटिक्स? देखिए सभी प्रोकैरियोटिक्स के अंदर तो लैक ओपेरॉन देखने को मिलता है, बट कुछ आपके यूकैरियोटिक भी होते हैं, जैसे आपका ड्रोसोफिला हो गया, कुछ निमेटोड हो गए जैसे सी एलिगेंस वगैरह, तो वो कुछ निमेटोड और कुछ आपके जैसे फ्रूट फ्लाई ड्रोसोफिला मेलेनोगास्टर जिसपे ज़्यादातर स्टडी भी होती है, उसके अंदर भी ओपेरॉन कंसेप्ट देखने को मिला है। तो कुछ यूकैरियोटिक भी हो सकते हैं और सभी प्रोकैरियोटिक के अंदर होता है। तो हमारा जो आंसर बनता है वो ऑप्शन बी बनता है, ध्यान रखें। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो फोर्थ है। क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे पूछा गया in DNA percentage of thymine is twenty percent then what will be the percentage of guanine. अब ये जो है यहाँ पर हमें चारगाफ रूल के अकॉर्डिंग करना है, जहाँ पे ए टी अपॉन में जी सी क्या होता है इज इक्वल टू वन होता है, ये हम बोलते हैं। बट यहाँ पर अगर परसेंटेज में पूछ ले तो A is equal to T plus में G is equal to C is equal to hundred percent होना चाहिए। इसको हम ऐसे सोल्व कर सकते हैं अगर परसेंटेज में आता है तो। अब हमें थाइमिन दिया है और हमसे पूछा है जुएनाइन, हमें दिया क्या है थाइमिन यानी टी, ये ट्वेंटी परसेंट है तो ए इज इक्वल टू होना चाहिए, ये भी कितना हो गया ट्वेंटी, ये ट्वेंटी ट्वेंटी तो हो गए कितने फोर्टी परसेंट, और इक्वल यहाँ पर जी और सी रहते हैं, ये कितने होने चाहिए हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड में से फोर्टी चले गए सिक्सटी, अब सिक्सटी को इक्वल डिवाइड करेंगे टू से तो ये आएगा थर्टी परसेंट और ये भी आएगा थर्टी परसेंट। तो हमसे जुएनाइन पूछा है तो वो कितना आ जाएगा थर्टी परसेंट, आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में हमसे पूछा गया which one of the following triplet codes is correctly match with its specificity for an amino acid in protein synthesis और ए स्टार्ट और stop codon. UAC tyrosine, UCG start codon, triple U stop codon, UGU leucine के लिए। अब यहाँ पर ये पूरा आपको एक चार्ट दिया गया है जहाँ पर 64 कोडोन सभी बताए गए हैं, तो वहाँ से ये लिया गया है। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे करेक्ट कौन सा है। करेक्ट आपका यूएसी, यूएसी जो है वो टायरोसिन के लिए ही कोडिंग करता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूसीजी। यूसीजी कभी स्टार्ट कोडोन हो ही नहीं सकता। स्टार्ट कोडोन कौन सा होता है आपका ए यू जी। ए यू जी को बोलते हैं इनिशिएटर कोडोन या फिर स्टार्ट कोडोन। यूसीजी नहीं है। यूसीजी किसके लिए कोड करता है? ये करता है सेरिन के लिए, सेरिन अमीनो एसिड के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे बताया गया है ट्रिपल यू जो वो स्टॉप कोडोन, ये हो ही नहीं सकता। स्टॉप कोडोन कौन कौन से हैं? स्टॉप कोडोन थ्री है, यू ए जी, नेक्स्ट आपका यू जी ए एंड थर्ड आपका यू ए ए। ये आपके तीन स्टॉप कोडोन है। ट्रिपल यू स्टॉप कोडोन नहीं है, ट्रिपल यू यूनिवर्सल बोला जाता है और फिनाइल एलेनिन के लिए आता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है U G U, U G U cysteine के लिए बोलता है, सिस्टाइन के लिए, नोट है ल्यूसिन के लिए, तो ये भी गलत हो गया। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर दिया जाएगा ऑप्शन ए। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपको Biology के इस टाइप के नोट्स चाहिए, जैसे यहाँ पर ये देखिए लेक ओपेरॉन में आपका ये सब दिया हुआ है, तो यहाँ से आपका क्वेश्चन आ चुका है A I P M T two thousand five में, टेन में, neet 2013 में, 15 में, 19 में, यहाँ से neet 2014, 18। तो इस टाइप के आपको नोट्स चाहिए जहाँ पर ये मेंशन किया हो कि किस लाइन से किस ईयर के अंदर क्वेश्चन आ चुका है neet के अंदर। कंप्लीट Biology class 11th और 12th और Chemistry, तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे पूछा गया है Which RNA pick up specific amino acid from amino acid pools में अमीनो एसिड पूल से स्पेसिफिक अमीनो एसिड कौन सा आरएनए पिकअप करता है in the cytoplasm to ribosome during protein synthesis के टाइम पे? R R N A, M R N A, T R N A, H N R N A, तो कौन सा पिकअप करता है? टी आर एन ए, जिसको हम अडेप्टर मॉलिक्यूल भी बोलते हैं। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है which of the following RNA is known as adapter molecule. अब ये वापस वही पूछ लेंगे, अडेप्टर मॉलिक्यूल कौन सा हो गया? All of these R R N A, M R N A, T R N A. T R N A को क्या बोलते हैं? अडेप्टर मॉलिक्यूल बोलते हैं। आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर एट था। क्वेश्चन नंबर एट में बोला गया था process of formation of RNA is known as. तो सेंट्रल डोगमा वाला फर्स्ट क्वेश्चन बताया था, डीएनए से आरएनए बना रहे, आरएनए का फॉर्मेशन को क्या कहेंगे? ट्रांसलेशन, ट्रांसक्रिप्शन, जीन एक्सप्रेशन या फिर एप्लीकेशन। तो ट्रांसक्रिप्शन इसको बोलते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है। क्वेश्चन नंबर नाइन इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है। Given below is a diagrammatic representation of one of the categories of small molecular weight organic compound. यानी एक स्मॉल मॉलिक्यूलर वेट का ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो कि लिविंग टिश्यू के अंदर मिलता है, ये यहाँ पर बोला गया है। आइडेंटिफाई द कैटेगरी, तो ये किस कैटेगरी के अंदर ये मॉलिक्यूल आता है। And the one blank component in X, तो ये एक्स जो यहाँ पर हो सकता है वो क्या चीज़ हो सकती है। तो यहाँ पे सबसे पहले गया क्या ये कोलेस्ट्रॉल है, और यहाँ पर ये जो एक्स कंपोनेंट दिया है क्या ये जुएनाइन है। सेकंड में बोला गया कि या, या ये अमीनो एसिड और यहाँ पर एक्स की जगह एन एच टू आएगा, या फिर ये न्यूक्लियोटाइड है यहाँ पर एडिनाइन आएगा, या फिर ये न्यूक्लियोसाइड है यहाँ पर यूरेसिल आएगा। तो ये जो आपका डायग्राम दिया गया है ये बायोमोलिक्यूल चैप्टर से दिया गया है जो आपका class 11th के अंदर आता है। वहाँ पे जो फिगर 9.1 है जहाँ पर बहुत सारे डायग्राम दिए हुए हैं आपके कोलेस्ट्रॉल वगैरह के, न्यूक्लियोटाइड के, न्यूक्लियोसाइड के, तो वहाँ से उठाया गया ये डायग्राम है। अब ये कोलेस्ट्रॉल तो है नहीं, ओके, ना ही ये आपका अमीनो एसिड है, ये न्यूक्लियोटाइड या न्यूक्लियोसाइड में से कुछ हो सकता है। बट न्यूक्लियोटाइड में क्या होता है कि जो न्यूक्लियोसाइड होता है उसके साथ फॉस्फेट अटैच होता है, बट यहाँ पे कहीं फॉस्फेट आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे फॉस्फेट अटैच होना चाहिए, वो नहीं है। मतलब ये जो आपका डायग्राम है ये न्यूक्लियोसाइड का है। तो सबसे पहले न्यूक्लियोसाइड है ये, ओके। अब ये न्यूक्लियोसाइड है तो आंसर तो हमारे यहीं से बनता है क्योंकि और कोई न्यूक्लियोसाइड नहीं लिखा है। अब हमसे पूछा गया कि एक्स कंपोनेंट क्या हो सकता है, ये एक्स एक नाइट्रोजन बेस हो सकता है। अब एक्स एक नाइट्रोजन बेस हो सकता है, चाहे वो जुएनाइन हो, ओके, चाहे वो आपका एडेनाइन हो या यूरेसिल हो, बट यहाँ पे ये न्यूक्लियोसाइड और कंपोनेंट क्या हो सकता है आपका यूरेसिल। तो आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो टेन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में हमसे पूछा गया what does lac refer to in what we call the lac operon. तो जो लेक होता है, लेक ओपेरॉन के अंदर जो लेक होता है उसका मतलब क्या होता है? The number of one lac या फिर लैक्टोज या फिर लैक्टेज या फिर लेक इंसेक्ट। तो यहाँ पर क्या होता है? ये होता है लैक्टोज, लैक्टोज को हम बोलते हैं लेक ओपेरॉन। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो इलेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में हमसे पूछा गया the enzyme DNA dependent RNA polymerase catalyse the polymerization reaction in direction. जो डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज होता है जो पॉलीमराइजेशन रिएक्शन को कैटलाइज करता है, वो किस डायरेक्शन में चलता है, ओनली फाइव टू थ्री चलता है, ओनली थ्री टू फाइव चलता है, या फिर दोनों डायरेक्शन में चल सकता है, three to five, five to three, या फिर नन ऑफ दिस। ये केवल एक ही डायरेक्शन में चलता है हमेशा, that is five to three direction. तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हमसे पूछा गया what will be the correct gene expression pathway. तो करेक्ट जीन एक्सप्रेशन पाथवे बिल्कुल करेक्ट कौन सा होगा? फर्स्ट है जीन, जीन से बोल रहे हैं एमआरएनए, फिर बोल रहे हैं ट्रांसक्रिप्शन होगा, फिर ट्रांसलेशन होगा, फिर बोल रहे हैं प्रोटीन होगा। सेकंड में बोल रहे हैं पहले ट्रांसक्रिप्शन होगा, फिर जीन आएगा, फिर ट्रांसलेशन आएगा, फिर एमआरएनए आएगा, फिर प्रोटीन आएगा। थर्ड बोल रहे हैं पहले जीन है, फिर उसमें ट्रांसक्रिप्शन होता है, फिर आरएनए बनता है, फिर ट्रांसलेशन होता है, फिर प्रोटीन बनता है। डी में बोल रहे हैं पहले जीन होता है, उसमें ट्रांसलेशन होता है, फिर एमआरएनए बनता है, फिर ट्रांसक्रिप्शन होता है, फिर प्रोटीन बनता है। अब यहाँ पर आपको सेंट्रल डोगमा ही दिया गया, बट थोड़ा सा कंफ्यूज किया गया। अब जीन जो होता है वो कहाँ पर मिलता है? डीएनए के अंदर ही। तो यानी आप ये समझ सकते हो कि डीएनए से क्या बनेगा, यानी जीन क्या बनाएगा। तो जीन आरएनए बनाएगा, पर क्या ट्रांसक्रिप्शन होगा, क्या बाद में ट्रांसक्रिप्शन होगा और बाद में ट्रांसलेशन होगा, बाद में प्रोटीन? जी नहीं, जैसे ही जीन जो है वो ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस के थ्रू ही तो आरएनए बनाएगा, तो ये तो गलत लिखा है। बोल रहे हैं पहले ट्रांसक्रिप्शन होगा, फिर जीन बनेगा और फिर ट्रांसलेशन होगा और फिर आरएनए बनेगा, ये तो बिल्कुल गलत है। पहले बोल रहे हैं डीएनए में ट्रांसक्रिप्शन होगा, फिर एमआरएनए बनेगा, फिर उसके अंदर ट्रांसलेशन होगी, फिर प्रोटीन बनेगा, ये बिल्कुल सही दिया गया। यहाँ पे बोल रहे हैं पहले जीन होगा, उसके अंदर ट्रांसलेशन होगा, ये उल्टा दे दिया, ट्रांसक्रिप्शन होगा, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में हमसे पूछा गया read the following statement for lac operon. तो लैक ओपेरन के लिए हमें स्टेटमेंट दी गई है, टोटल कितनी statement? Three, one two three, three statement. First statement, each operon has its specific operator and specific repression. यहाँ पे बोल रहा है कि लैक ओपेरन के अंदर जो हर एक ओपेरन होता है उसकी स्पेसिफिक ऑपरेटर और स्पेसिफिक रिप्रेशन होता है। सेकंड बोल रहा था Y gene code for permease which increase the permeability of the cell to beta galactoside. जो वाई जीन होता है वो परमिएज के लिए जो वो कोड करता है, जो कि परमिएबिलिटी बढ़ा देता है बीटा गैलेक्टोसाइड। थर्ड बोल रहा है regulation of lac operon can be visualised as regulation of the enzyme synthesis by its substrate. तो हमसे पूछा कि कितनी स्टेटमेंट करेक्ट हो सकती है, ऑल करेक्ट हो सकती है, ऑल इनकरेक्ट हो सकती है, फर्स्ट करेक्ट हो सकती है, सेकंड थ्री इनकरेक्ट हो सकती है, फिर फर्स्ट एंड थ्री करेक्ट हो सकती है। तो यहाँ पर जो ऑपरेन में स्पेसिफिक रिप्रेसर और स्पेसिफिक ऑपरेटर होते हैं बिल्कुल सही है। वाई जीन परमिएज के लिए कोड करता है बिल्कुल सही है। Regulation of lac operon visualised हो सकता है, ये भी बिल्कुल सही है। तो सभी की सभी स्टेटमेंट सही है, तो ऑल आर करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में बोला गया what would be the base sequence of RNA transcript obtained from the given DNA. यानी ये डीएनए दिया है और यहाँ से हम ट्रांसक्रिप्शन करके आरएनए बना रहे हैं, तो हमें बताना है कि उस आरएनए का बेस सीक्वेंस कौन सा होगा। ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा। सिंपल से समझिए, कोडिंग स्ट्रैंड जो होता है वो किसी के लिए कोडिंग नहीं करता है। इसके सामने जो ऑपोजिट जो नॉन कोडिंग स्ट्रैंड होता है उसको हम बोलते हैं टेम्पलेट। उसको क्या बोलते हैं? टेम्पलेट स्ट्रैंड। अब टेम्पलेट का मतलब क्या होता है, जैसे बोलते हैं ना कि ये टेम्पलेट आप अलग अलग शॉप का आपको टेम्पलेट मिल जाता है। टेम्पलेट का मतलब होता है एक सैंपल, किसी भी चीज़ का सैंपल, मतलब जिसको देखकर कुछ नई चीज़ बनाई जा सके, जिसके बारे में जानकारी हो। ओके, तो इस तरह की कोडिंग वाला आपको क्वेश्चन आए, उसको ध्यान से याद रखें। उसमें क्या करना होता है, सबसे पहले जो नॉन कोडिंग स्ट्रैंड होता है टेम्पलेट, ये म-, इसका मतलब भी याद रखें, इसका मतलब है सैंपल, मतलब जो भी चीज़ होगी हम इसको देखकर बनाएंगे। ओके, तो अगर वो पूछ रहा है कि इसको देखकर हमें आरएनए बनाने, तो आपको कुछ नहीं करना है, जो आपका कोडिंग वाला स्ट्रैंड होता है ना, जस्ट उसमें क्या कर दीजिए, आरएनए में क्या होता है, थाइमिन की जगह क्या होता है, यूरेसिल होता है, तो बस इतना कोड कर दीजिए कि जो कोडिंग स्ट्रैंड लिखा हुआ है वही आरएनए बनेगा, बस उसमें थाइमिन की जगह यूरेसिल आ जाएगा। ये डायरेक्ट होता है। अगर आपको या, इतना ये नहीं पता कि इसको क्या करना है क्या नहीं करना है, तो इसको ही बस इतना याद रखें कि जो आपका कोडिंग स्ट्रैंड होता है उसमें सिर्फ अगर आरएनए पूछ रहे हैं तो उसमें थाइमिन की जगह यूरेसिल कर दीजिए, दैट इज ओके। तो यहाँ पर हमें ये टेम्पलेट स्ट्रैंड दिया है और हमें पूछा गया कि आरएनए क्या होगा। तो आपको बता दूं कभी भी हमें कुछ देखकर बनाना होता है वो नॉन कोडिंग स्ट्रैंड को देख के बनाना होता है, जिसको टेम्पलेट स्ट्रैंड बोलते हैं। ये पॉइंट याद रखना। अब यहाँ पर हमें पूछा कि आरएनए बनेगा और आरएनए में हमें क्या करना है, जो कोडिंग स्ट्रैंड है बस उसमें थाइमिन की जगह यूरेसिल चेंज कर दिया ना तो आरएनए हो जाएगा। अब सबसे पहले ये डायरेक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, direction is must important. Five to three अगर ये सेम दे दिया जाए और आपको इधर थ्री और इधर फाइव दे दिया जाए तो भी आपको ध्यान रखना है। डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि ऑपोजिट पोलरिटी के अंदर होता है डीएनए के दोनों स्ट्रैंड। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि इधर फिफ्थ है इधर थर्ड है, तो यहाँ पर ये भी फिफ्थ है ये भी फिफ्थ है, बट ये थर्ड है, ये हमारा पहले ही गलत हो जाएगा, इसको हम पहले ही हटा देंगे। ओके, अब आ, आगे देखते हैं G C A T T, G C A U U आ चुका है और जी सी ए टी टी। अब देखिए हमें क्या बनाना है, आर एन ए बनाना है। मैंने अभी अभी बताया था थाइमिन की जगह क्या कर दीजिए यूरेसिल, तो ये थाइमिन वाले तो आएंगे ही नहीं, और ये वाला आपका जो कोड है वो गलत है क्योंकि सी जी नहीं आएगा, पहले जी सी आएगा और G C A A U U code आएगा। तो ये जो हमारा आंसर बनता है ये बिल्कुल सही बनता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 में बोला गया है the during the translation process the ATP molecule is required for. Translation के टाइम पे एटीपी मॉलिक्यूल की क्यों रिक्वायरमेंट होती है? Association of 50 S sub unit of the ribosome with the initiation complex, second है binding of 30 S sub unit of the ribosome with the mRNA, या थर्ड है association of 30 S mRNA with the formal met tRNA, या फिर चार्जिंग ऑफ टीआरएनए। तो यहाँ पर सिंपल सा होता है, एटीपी क्यों मॉलिक्यूल रिक्वायर्ड होता है, चार्जिंग ऑफ टीआरएनए के लिए, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो होता है वो 16, क्वेश्चन नंबर 16 में पूछा गया, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, आपको बहुत कंफ्यूज भी कर सकता है, बट इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है। Okay, the given nucleotide sequence of mRNA is shown. तो यहाँ पर ये हमें एक न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस दे दिया गया है। फर्स्ट क्वेश्चन बोला गया, फर्स्ट हमें बताना क्या होगा, how many amino acid will be inserted in a polypeptide chain under the normal condition. मतलब ये बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन है, तो कितने अमीनो एसिड इंसर्ट हो सकते हैं एक पॉलीपेप्टाइड चेन के अंदर। Second, how many amino acid will be inserted in a polypeptide chain if a mutated situation in the deletion of ninth nucleotide. अगर इसके अंदर नाइन्थ न्यूक्लियोटाइड के अंदर अगर हम जो है वो क्या कर दें, म्यूटेशन हो जाए in the cistron part of the DNA, तो वहां पर कितने अमीनो एसिड जो हो सकते हैं वो इंसर्ट हो सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं, देखिए अमीनो एसिड बनाना है और ये जो सीक्वेंस दिया है वो न्यूक्लियोटाइड का दिया है, तो यहाँ पर कोडोन होती हैं, तो थ्री कोडोन जो होंगे वो आपका ए यू जी यहाँ से स्टार्ट होगा। पहले ये पॉइंट याद रखें, स्टार्ट कोडोन, ऐसा नहीं है जहाँ से स्टार्ट कोडोन होगा वहीं से अमीनो एसिड बनना स्टार्ट होगा, ये पॉइंट आपको याद रखना है।
हमने बताया भी था अभी इसको इनिशिएटर कोडोन भी बोलते हैं। तो मतलब यहीं से स्टार्ट हो जाएगा, ए यू जी वाला जो पोर्शन है यहाँ से हमारा स्टार्ट हो जाएगा। तो पहला जो है वो ट्रिपलेट की फॉर्म में बनेगा और हमें अमीनो एसिड मतलब ट्रिपलेट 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 होना चाहिए, तीन तीन आपके न्यूक्लियोटाइड बना के एक एक अमीनो एसिड बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं ए यू जी वाला हमारा एक अमीनो एसिड बन गया। नेक्स्ट हमारा यू सी ए दो अमीनो एसिड बन गए। थर्ड है हमारा यू जी जी थ्री बन गए। फोर्थ है हमारा जी ए जी, तो टोटल फोर बन गए। नेक्स्ट आ गया हमारा यू जी ए, और यू जी ए या फिर यू ए जी या फिर यू ए ए, ये क्या है, स्टॉप कोडोन है। तो ये जो हमारा क्या आ गया यू जी ए क्या आ गया हमारा एक स्टॉप कोडोन आ गया। तो स्टॉप कोडोन तो यहाँ पर स्टॉप हो जाएगा। तो टोटल इससे पहले कितने हैं, ए यू जी वाला वन, यू सी ए वाला टू, ओके, और फिर यू जी जी वाला थर्ड और जी ए जी वाला फोर्थ। तो टोटल पहली बार में नॉर्मल कंडीशन में कितने एमिनो एसिड बन रहे हैं, फोर बन रहे हैं, नॉट ए सिक्स नॉट ए फाइव। ये क्लियर हो गया, ओके। इसी तरह हमें नेक्स्ट वाला बताना है। अब नेक्स्ट में ये बोल रहे हैं कि जो नाइन्थ पोजीशन पे आपका जो नाइन्थ पोजीशन पे न्यूक्लियोटाइड है वो हट जाता है, मतलब ए फर्स्ट वाला, फिर यू, फिर जी, ये हमारा थ्री हो गए, फिर ये थ्री हो गए, थ्री थ्री कितने हो गए सिक्स, फिर हमारा यू जी जी, मतलब ये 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 जो जी वाला है ये हमारा क्या हो जाएगा, हट जाएगा, ये डिलीट हो जाएगा। ओके, जो सेकंड जी है वो क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। तो अब हम देखते हैं कि कितने बनेंगे। यहाँ पर ये जो सेकंड वाला है, ये जो सेकंड जी है वो क्या हो गया, म्यूटेट हो गया। तो ए यू जी हमारा फर्स्ट बन जाएगा, फिर यू सी ए बन जाएगा सेकंड, फिर यू जी जी जो है वो हमारा थर्ड हो गया, फिर ए जी यू जो है वो फोर्थ हो गया, ओके, फिर जी ए जी जो है वो हमारा फिफ्थ हो गया, फिर यू यू जी जो है वो हमारा सिक्स्थ हो गया, फिर जी जी सी जो है वो हमारा कितना हो गया, सेवन हो गया, और फिर यू ए ए ये क्या आ गया, एक स्टॉप कोडोन आ गया। तो हमारे पास टोटल कितने बने, सेवन बने। कितने बने, सेवन बने। तो हमारा जो फर्स्ट वाले में फोर बन रहे हैं, सेकंड वाले में क्या बन रहे हैं, सेवन बन रहे हैं। तो हमारा जो आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो सेवनटीन है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में हमसे पूछा गया है select the incorrect statement with respect to the packaging of DNA helix. तो हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। The negatively charge DNA is wrapped around the positive charge around histone octamer. Histone are rich in the basic amino acid. Third है the packaging of chromatin at higher level require non histone chromosome protein. And fourth है the chromatin that is more densely packed are stain light are called heterochromatin. तो हमें इनकरेक्ट बताना, नेगेटिव चार्ज डीएनए होता है जो रैप्ड अराउंड करता है पॉजिटिव चार्ज हिस्टोन ऑक्टामर, बिल्कुल सही है। Histone are rich in basic amino acid like arginine lysine, बिल्कुल सही है। The packaging of chromatin at higher level of require non histone, बिल्कुल सही है। The chromatin that is more densely packed are stain light, stain dark not light, okay. तो ये जो है वो यहाँ पे डार्क होना चाहिए तो उसको हेटेरोक्रोमेटिन बोलते हैं। तो ये जो लिखा हुआ है ये गलत लिखा है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18 में बोला गया था nitrogen base in DNA, nitrogen base DNA में कौन से होते हैं? A U G C, U T G C, A T G C या फिर ए टी यू। डीएनए में पूछा है तो यहाँ पे यूरेसिल तो कभी हो ही नहीं सकता, ए टी जी सी, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 19 है, क्वेश्चन नंबर 19 में पूछा गया a given double stranded DNA molecule is 1 lakh base pair long, the length of this DNA molecule will be, इसकी लेंथ कितनी होगी? 10,000 नैनोमीटर, 3.4 इंटू टेन की पावर 4 नैनोमीटर, 10 की पावर 4 नैनोमीटर या फिर 2 लाख नैनोमीटर। तो सिंपल समझिए, लेंथ के लिए निकालना क्या पड़ता है? Total base pair multiply by distance between single base pair. तो टोटल बेस पेयर हमारे पास कितने हैं? 1 2 3 4 5, 1 लाख है, और एक बेस पेयर के अंदर डिस्टेंस कितना? 0.34 नैनोमीटर। कितना होता है? 0.34 नैनोमीटर। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा 3.4 इंटू टेन की पावर 4 नैनोमीटर। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 20 में हमसे पूछा गया length of DNA in human diploid cell, pure NCERT का 2.24 मीटर, 2.3, 2.5, 2.6, इस तरह का नीट में क्वेश्चन आ चुका है, तो आंसर आ जाएगा 2.2 मीटर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो 22 है, क्वेश्चन नंबर सॉरी क्वेश्चन नंबर जो वो 21 है, क्वेश्चन नंबर 21 में हमें बताना है A polypeptide of 5 amino acid is synthesized during the protein synthesis in eukaryotic cell. Which one of the following can be correct polypeptide? 5 अमीनो एसिड सिंथेसाइज किए जाते हैं प्रोटीन सिंथेसिस के टाइप पे यूकैरियोटिक सेल में, तो इसमें से करेक्ट पॉलीपेप्टाइड सीक्वेंस कौन सा होगा ये हमें बताना है। फर्स्ट है glycine, valine, methionine, histidine, lysine, methionine, glycine, histidine, lysine, valine, valine, methionine, glycine, histidine, lysine, histidine, lysine, methionine, valine और ग्लाइसिन। ये क्या आ गया, ये क्या क्वेश्चन आ गया, ऐसे तो कुछ समझ में नहीं आया, यहाँ पे क्या करेक्ट सीक्वेंस होगा। तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि अगर आपका अमीनो एसिड बन रहा है तो वहाँ पर जो आपका सीक्वेंस होगा वो ए यू जी से स्टार्ट कोडोन होगा, इनिशिएशन कोडोन होगा, ये तो सिंपल है। और ए यू जी किसको कोड करता है सबसे पहले, वो कोड करता है मिथियोनिन को। तो पहला ही पहला जो अमीनो एसिड हमेशा सभी पॉलीपेप्टाइड में यूकैरियोटिक में जो बनेगा वो कौन सा होगा, सबसे पहला अमीनो एसिड हमेशा हमेशा कौन सा होगा, मिथियोनिन होगा। तो सबसे पहला कौन सा है, मिथियोनिन। यहाँ पे ग्लाइसिन, वेलिन, हिस्टिडाइन, पहला मिथियोनिन, तो आंसर क्या बनता है हमारा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22 में हमसे पूछा गया how many type of nucleic acid are found in living system, 1 2 3 4। तो डीएनए और आरएनए कितने हैं, 2, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 23, क्वेश्चन नंबर 23 में हमसे पूछा गया if the sequence of the base in the coding strand of DNA is A T T C G A T, then the sequence of bases in mRNA will be. वापिस है कोडिंग दिया है, नॉन कोडिंग या टेम्पलेट का नहीं दिया, तो कोडिंग का अगर दे दें और आरएनए का पूछ लें तो करके आए थे क्या, डायरेक्ट थायमिन की जगह बस यूरेसिल चेंज कर दीजिए। तो यहाँ पे बोला गया T A A U A A A T T U A A, तो सिंपल है, ए तो ए आएगा, बट यहाँ पे टी टी जो उसकी जगह यू यू आ जाएगा, फिर जी सी और यहाँ पे जो भी टी उसकी जगह यू आ जाएगा, तो आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 24, क्वेश्चन नंबर 24 देख लेते हैं।
Which one is an incorrect statement, कौन सी एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट है? The basic unit of DNA is nucleotide, a nitrogen base is linked to pentose sugar for N glycosidic linkage, adenosine, guanosine and cytidine are nucleotide, या फिर DNA is the largest macromolecule of the cell. तो यहाँ पे कौन सी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है? बेसिक यूनिट न्यूक्लियोटाइड होती है, बिल्कुल सही है। नाइट्रोजन बेस जो लिंक करता है वो एन ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज के थ्रू, बिल्कुल सही है। Adenosine, guanosine, cytidine are nucleotide, adenosine and guanosine are nucleoside. Nucleoside कौन कौन से होते हैं? एडिनोसाइन हो सकते हैं, जुएनोसाइन हो सकते हैं, साइटिडाइन हो सकते हैं और आपका थाइमिडाइन हो सकते हैं। ये सब कुछ क्या होते हैं आपके न्यूक्लियो न्यूक्लियोसाइड होते हैं, नॉट अ न्यूक्लियोटाइड होते हैं। और अगर वहीं पे डीएनए का पूछे तो deoxy adenosine, deoxy adenosine, deoxy cytidine ऐसे करके आएंगे। न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं? न्यूक्लियोटाइड होते हैं आपके एडिनाइलिक एसिड हो गया, जुएनाइलिक एसिड हो गया, सिस्टिडाइलिक एसिड हो गया, इनको क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। और जो आप ये पढ़ते हो ना एडिनाइन, जुएनाइन, साइटोडाइन, थाइमिन, ये क्या है? नाइट्रोजन बेस है। एनसीईआरटी ने साफ साफ लिख रखा है ये नाइट्रोजन बेस है प्यूराइन और पिरामिडिन के फॉर्म में, एडिनाइन, जुएनाइन, ये सब कुछ। तो ये जो चीज़ें हैं ये यहाँ पे न्यूक्लियोसाइड है, नॉट न्यूक्लियोटाइड। तो ये क्या लिखा हुआ है? इनकरेक्ट लिखा है, तो आंसर क्या जाएगा? Option C. नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25 में in eukaryotic the process of processing of primary transcript involve. तो प्राइमरी ट्रांसक्रिप्शन के अंदर यूकैरियोटिक के अंदर कौन सा प्रोसेस होगा? रिमूवल ऑफ इंट्रॉन होगा, कैपिंग ऑफ फिफ्थ एंड होगा, टेलिंग ऑफ द या फिर ऑल ऑफ दीज होगा। तो ये सब स्प्लाइसिंग वाला प्रोसेस होता है, यहाँ पे सभी चीज़ें होती है आपकी। रिमूवल ऑफ इंट्रॉन भी होता है, फिफ्थ एंड पे कैपिंग भी लगती है और थर्ड एंड पे टेलिंग भी होती है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 26 है। क्वेश्चन नंबर 26 में हम पे पूछा गया refer to the given sequence of step and select the correct. तो यहाँ पे ये फर्स्ट स्टेप बताना है, ये सेकंड बताना है, थर्ड बताना है। ध्यान से याद रखें, ये पूरा सेंट्रल डॉगमा देखिए, डीएनए से पहले एच एन आर एन ए बन रहा है, फिर एम आर एन ए बन रहा है और फिर प्रोटीन बन रही है। तो पहला जो स्टेप है एच एन आर एन ए, वहाँ पे तो क्या होगा? सिंपल ट्रांसक्रिप्शन होगा ना, रेप्लिकेशन कहाँ पे हो रहा है? ये डीएनए से आर एन ए बन चुका है, तो ये ट्रांसक्रिप्शन हो गया। अब एच एन आर एन ए जो हेट्रोजीनियस न्यूक्लियर आर एन ए उसको एम आर एन ए में कन्वर्ट करते हैं, उसको बोलते हैं स्प्लाइसिंग। और फिर आर एन ए से प्रोटीन को बनाते हैं ट्रांसलेशन। तो क्या बनता है आंसर? Option C. नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 27, क्वेश्चन नंबर 27 में पूछा गया chemically RNA is reactive and dash stable as compare to DNA. तो डीएनए के कंपेयर करते हुए आरएनए कितना रिएक्टिव है, कितना स्टेबल है? इक्वली इक्वली है या फिर लेस स्टेबल, लेस रिएक्टिव और मोर स्टेबल है, या फिर मोर रिएक्टिव और लेस स्टेबल है, या फिर मोर रिएक्टिव और इक्वल स्टेबल है। तो आरएनए जो होता है वो लेस स्टेबल होता है एज कंपेयर टू डीएनए और मोर रिएक्टिव होता है, तो मोर रिएक्टिव है, लेस स्टेबल है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 28, क्वेश्चन नंबर 28 में पूछा गया which of the following phenomena was experimentally prove by Meselson and Stahl. Meselson and Stahl ने कौन सा एक्सपेरिमेंट प्रूव कर दिया था? ट्रांसफॉर्मेशन का, ट्रांसडक्शन का, सेमी कंजर्वेटिव डीएनए रेप्लिकेशन या फिर सेंट्रल डोगमा। तो कौन सा क्या था? Semi conservative DNA replication, answer आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 29, क्वेश्चन नंबर 29 में बोला गया first experimental proof of semi conservative DNA replication was shown in, जो कि स्टाहल और मेसेल्सन ने किया था। कौन किस पे किया था?
स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया पे किया था, इस्केरिया कोलाई पे किया था, या फिर न्यूरोस्पोरा क्रासा पे किया था, या फिर रेटस रेटस पे किया था। तो किस पे किया था ये? इस्रिकिया कोलाई, इस्रिकिया कोलाई के ऊपर किया था, जिसको हम ई कोलाई भी बोलते हैं। तो आंसर आ जाएगा option B. Last question number thirty, question number thirty में हमसे पूछा गया select the correct match of enzyme that is related function. जो उसका फंक्शन और उसका एंजाइम बिल्कुल सही जो लिखा हुआ है। डीएनए पॉलीमरेज में लिखा है synthesis of DNA strand, helicase में लिखा है unwinding of DNA helicase, ligase में लिखा है join together short DNA segment, या फिर ऑल ऑफ दीज। तो जो डीएनए पॉलीमरेज होता है वो डीएनए स्ट्रैंड को सिंथेसाइज करता है, बिल्कुल सही है। हेलिकेज होता है वो डीएनए हेलिकेज को अनवाइंड करता है, बिल्कुल सही है। लाइगेज होता है वो स्ट्रैंड को ज्वाइन करता है, बिल्कुल सही है। तो आंसर आ जाएगा option D all of these. तो ये सब कुछ था इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।